Hello and welcome to Mint Talk India. हम पढ़ रहे थे आपके NCERT Class 5 Mathematics का chapter number 13 Ways to Multiply and Divide, और ये है Part 4 वीडियो। इस चैप्टर के स्टार्टिंग के क्वेश्चन आंसर्स हमने Part 1 वीडियो, Part 2 वीडियो और Part 3 वीडियो में कवर किया है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कंटिन्यू करते हैं हमारा चैप्टर। आगे है fun with multiplication. Question number A, look for the pattern and take this forward. यहाँ पे कुछ नंबर पैटर्न आपको नजर आएंगे। यहाँ पे 0 है, उसके बाद 1, उसके बाद 1 2, 1 2 3, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, उसके बाद नेक्स्ट वाला 1 2 3 4 5 6, ऐसे करके एक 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 नंबर ऐड होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। और यहाँ पे 9 सेम ही रहा। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, अगले में 7 ऐड करेंगे। और इस टाइप के मल्टीप्लिकेशन को जब हम करेंगे तो हमारे पास आंसर के रूप में कैसा आएगा, 1 11, 111, मतलब 1 1 1 करके बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पे जो 3 फिल इन द ब्लैंक्स है वहाँ पे क्या आना चाहिए, यहाँ पे 3 बार 1 है तो इस जगह पे 1 2 3 4, 4 बार 1 आएगा, दैट इज 1111। नेक्स्ट वाले में 1 बढ़ जाएगा, दैट इज 11,111। अगले बारी में एक और बढ़ जाएगा, 1,11,111। तो ऐसे करके हमारा पैटर्न बढ़ रहा है। अगला क्वेश्चन है, each letter A B C here stands for a number. यहाँ पे जो मल्टीप्लिकेशन करके दिया हुआ है ए ए ए, ए की जगह पे एक नंबर है। आपके पास एक क्लू है ए इज इक्वल टू 1, यानी कि यहाँ पे 111 को 111 से Multiply करके रखा हुआ है। आपको फाइंड करना है number B and number C, जो कि यहाँ पे आंसर में दिया हुआ है। तो उसके लिए हम पहले ये मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1, नीचे क्रॉस, 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1। उसके बाद थर्ड स्टेप में 2 क्रॉस, हंड्रेड्स प्लेस, 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1, 1 1 ज़ा 1। फिर हम करते हैं इनको ऐड, 1 क्रॉस क्रॉस, इसलिए 1, 1 प्लस 1 2 होता है, 1 प्लस 1 2, 2 प्लस 1 3, 1 प्लस 1 2, और यहाँ पे बचा 1। अब हमारे पास बी और सी नंबर आ गया। ये है राइट साइड से सेकंड पोजीशन पे बी, तो बी हमारे पास क्या आया, 2 आया, और ये वाला था सी, ये वाला बीच वाला नंबर, ये है number 3। So we can say that B here is number 2 and C here is number 3. So we have got the answer. उसके बाद है हमारे लिए question C, trick with your age. Write your age. तो फिफ्थ स्टैंडर्ड में ज़्यादातर बच्चे 9 या 10 इयर्स के या फिर 11 इयर्स के होंगे। Now multiply the number with 7. 7 tens are 70. Again multiply the answer by 13. That is 70 multiply by 13. तो उसके लिए हमारे पास शॉर्ट ट्रिक क्या है, हम 7 Multiply बाय 13 करेंगे। 13 सेवन ज़ा 91 होता है और उसके बाद जो 0 बचता है उस 0 को यहाँ पे डाल दो। So answer is 910. Now again multiply that answer by 11, that is 910 multiply by 11. अब 91 Multiply बाय 11 क्या होता है, मैंने यहाँ पे किया है, दैट इज 1001, और फिर जो ये 0 बचता है उसको फिर से यहाँ पे लिख दो, दैट इज 0। तो हमारे पास नंबर क्या आया, 10,010। Now look at your last answer, can you find your age in that answer? अगर मेरी एज 10 है, मतलब कि अगर आपका आंसर है तो आंसर फिगर में ये 10 कितनी बार आया है, how many times does your age show in this answer. मेरे आंसर में हमारा एज 2 बार दिखाई दे रहा है, ये है 1010 और इसके बाद ये है 1010, दो बार। Now try this trick with other people. आप किसी और का भी एज लिख के सेम टाइम का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, मतलब पहली बारी में Multiply बाय 7, उसके बाद again multiply by 13, again multiply by 11। ये 3 बार आप मल्टीप्लिकेशन के स्टेप्स करेंगे और लास्ट में जो ये आंसर आएगा ये मैजिकल आंसर होगा। अब हमारे पास अगला question, going round and round. यहाँ पे हमारे पास कुछ नंबर दिए हैं, जैसे ऊपर के नंबर तो सेम है 1,42,857, यहाँ पे भी 1,42,857, 1,42,857, ये ऊपर वाले नंबर सेम है। नीचे Multiply बाय 1, Multiply बाय 2, 3, 4, 5 है और नीचे आंसर जो मिलता है उसमें एक पैटर्न है। क्या आपने इस पैटर्न को फाइंड आउट किया? मैंने आपके इजीनेस के लिए यहाँ पे आंसर लिख के दिया है। देखिए ये नंबर राउंड एंड राउंड जा रहा है, 14, 28, 57। तो आंसर फिगर में भी सारे नंबर सेम ही हैं, बस घुमा फिरा के आंसर हमारे पास आए हैं। So this is a magical kind of trick. चलिए आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक, दैट इज डिवीजन। अब डिवीजन के भी बहुत सारे अलग-अलग मेथड्स पढ़े हैं हमने, हम उनको रिवाइज करेंगे। यहाँ पे let's read, Dolma took a loan from a friend to buy a moped. ये है डोलमा यहाँ पे, और इसने ये मोपेड खरीदने के लिए, एक तरीके की बाइक होती है, इसे खरीदने के लिए अपने फ्रेंड से कुछ लोन लिया है। और ये मोपेड कितना है, क्या है, rupees 9588। Now she has to pay it back in equal amounts every month for 6 months. अब उसे इस पैसे को इक्वल अमाउंट में वापस करना है, मतलब कि this amount divided by 6, तो हमारे पास इक्वल अमाउंट आएगा। और 6 इसलिए क्योंकि उसे 6 मंथ्स तक के लिए इस अमाउंट को हर महीने थोड़ा-थोड़ा करके रिटर्न करना है। तो अभी बच्चों ने कुछ कैलकुलेशन किया। How much she will have to pay every month, she asked her children to calculate. उसकी डॉटर ने ये वाला कैलकुलेशन किया और उसके सन ने ये वाला कैलकुलेशन किया। इस मेथड को मैं आपको एक बार हल्का सा रिवीजन करवा देती हूँ। मान लीजिए आपके घर में कुछ गेस्ट आते हैं और वो आप और आपके भाई या फिर आपकी बहन, दोनों भाई बहनों को छोटे-छोटे नोट्स में, ये 500 का नोट नहीं, छोटे-छोटे बहुत सारे नोट्स मिला के 500 है टोटल, और बोलते हैं कि आप आपस में बांट लो। तो आप बच्चे क्या करते हो, आप बच्चे बोलते हो भाई एक काम कर, तू ये 100 रुपीस का नोट एक रख ले, एक 100 रुपीस का नोट मैं रख लेता हूँ। उसके बाद और जितना पैसा बचता है उसमें से फिर से एक 100 रुपीस का नोट तू रख ले, एक 100 रुपी का नोट मैं रख लेता हूँ। उसके बाद मेरे पास दो 50 रुपीस के नोट बच गए, तो एक 50 रुपी का नोट तू रख ले, एक 50 रुपी का नोट मैं रख लेता हूँ। हम दोनों ने आपस में बराबर बराबर बांट लिया। ये पैसा मेरा भाई रख लेगा, ये पैसा मैं रख लूंगी। तो ये डिवीजन जो हमने 500 रुपी का किया वो क्या किया, मेरे भाई के पास 100 प्लस 100 200 प्लस 50 टोटल 250 रुपी आए और मेरे पास भी टोटल 250 रुपी आए। तो हमने 500 को Divide कर दिया 2 में। तो उसी टाइप का डिवीजन आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। This is division in steps. तो यहाँ पे डोलमा ने जो लोन लिया था 9588 रुपीस का, क्योंकि उसे 6 मंथ इक्वल अमाउंट्स में रिटर्न करना है, इसीलिए डिवाइडेड बाय 6 करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप उसने क्या किया, 6 Multiply बाई 500, मतलब 500 का नोट अलग किया। 6 500 जा 3000 होता है। अब इतना बड़ा कैलकुलेशन कैसे किया, तो ये 0 0 वाले तो बहुत ही इजी होते हैं। 6 5 जा 30, 30 की साइड में 2 0, वही यहाँ पे लिखा है 30 की साइड में 2 0, इसीलिए 3000। इसमें से 3000 को माइनस करने के बाद रिमाइंडर क्या बचता है, 6588। फिर से 500 जा 6 500 जा 3000, रिमाइंडर क्या बचता है 3588। उसके बाद फिर से 6 500 जा होता है 3000, फिर से रिमाइंडर बचता है। उसके बाद 6 90 जा 540, सब्ट्रैक्ट करने के बाद रिमाइंडर बचता है 48, और लास्ट में जाके 6 8 जा 48 और हमारा डिवीजन हो जाता है खत्म, क्योंकि यहाँ पे 0 0 रिमाइंडर आ गए। और डोलमा के सन ने क्या किया, डायरेक्टली 1000 से ही Multiply कर दिया। तो 6 1000 जा सिक्स थाउजेंड होता है। इसको हम करते हैं सब्ट्रैक्ट और आगे हमारा डिवीजन को कंप्लीट करते हैं। एट में से जीरो माइनस बचा एट, फाइव में से जीरो माइनस बचा फाइव, नाइन में से सिक्स माइनस बचा थ्री, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड एटी एट। अगर आप ध्यान से देखेंगे ये वाला जो नंबर है, ये ये वाला नंबर यहाँ पे आ चुका है। हम अगला कैसे बढ़ाएंगे, सिक्स फाइव हंड्रेड जा थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड लिख के हम करेंगे सब्ट्रैक्ट। हमारे पास रिमाइंडर आया five hundred eighty eight. Now we can do six ninety जा five hundred forty and then remainder forty eight, and then we can do the last step of division six eight जा फोर्टी एट, और जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे हमारे पास जीरो जीरो रिमाइंडर आ जाएगा। So what is the answer that we have got? One thousand plus five hundred कितना होता है? One thousand five hundred. One thousand five hundred plus ninety and plus eight, that is one thousand five hundred ninety eight. ये हुआ हमारा क्वोशेंट, मतलब ये है हमारा answer. Will both of them get the same answer? Yes, both of them got the same answer. Because यहाँ पे जब हम इस चीज को भी ऐड करेंगे 500 प्लस 500 1000 हो जाएगा। देन यहाँ पे 598, तो यही हुआ ना 1598। So both of them will get the same answer, क्योंकि दोनों में डिविडेंड सेम है और दोनों में डिवाइजर भी सेम ही है। Let us move next, we will do some practice questions.
Try to solve these using as few steps as you can. जितने कम स्टेप्स में हम इस डिवीजन को कर सके हमें वो ट्राई करना है। सबसे पहले ए 4228 डिवाइडेड बाय 4, इस डिविडेंड का सबसे पहला वाला डिजिट ऑब्जर्व करना है, एक डिजिट। क्या ये एक डिजिट इसके टेबल में आता है? अगर आता है तो हम कंटिन्यू करेंगे स्टेप्स, अगर नहीं आता तो हम दो डिजिट लेके फिर देखेंगे कि वो दो डिजिट इसके टेबल में आता है या नहीं। तो क्योंकि ये वन डिजिट फोर है और ये फोर फोर के टेबल में ही आता है, तो फोर वन ज़ा फोर होता है। और साइड में क्योंकि एक दो तीन और डिजिट बचते हैं, हम साइड में एक दो तीन ज़ीरो लगाएंगे एंड फोर वन थाउजेंड को Multiply करेंगे, four multiply by one thousand is four thousand, है ना, करेक्ट चीज़। तो ऊपर अगर हम तीन ज़ीरो लिख रहे हैं तो नीचे भी तीन ज़ीरो लिखेंगे। अब हम कर देते हैं सब्ट्रैक्ट, तो एट में से ज़ीरो माइनस एट, टू में से ज़ीरो माइनस बचा टू, टू में से ज़ीरो माइनस बचा टू, और यहाँ पे फोर में से फोर माइनस बचा ज़ीरो। अब देखिए नंबर को ऑब्जर्व कीजिए, तीन डिजिट आ गया टू हंड्रेड ट्वेंटी एट।
अब देखो पहला वाला डिजिट 2 क्या 4 के टेबल में आता है? नहीं आता, छोटा पड़ गया। अब दो डिजिट ले लो, क्या ये 22 4 के टेबल में आएगा कहीं पे? 22 तो नहीं आता, लेकिन 22 के नज़दीक का नंबर 20 आता है। 4 5 ज़ा 20 होता है, है ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस लगाएंगे, 5 लिखेंगे, 4 5 ज़ा 20। और क्योंकि यहाँ पे एक और डिजिट है तो इसीलिए हम यहाँ पे भी 0 चाहिए। यहाँ पे 0 होने के लिए हम ऊपर भी 0 लगाएंगे। दैट इज 4 50 ज़ा 200 होता है। कई बार क्या होता है, 4 के टेबल में कितना दूर हम जाएंगे वो तो बच्चों को पता नहीं होता। तो मैं ये मेथड बच्चों को सिखाती हूँ कि आप एक 4 के टेबल में कोई एक डिजिट ऐसा ले लो जो नज़दीक का होगा, फिर उसके बाद बाकी के जीरोस आप लगा देना। तो ऐसे करके इजी होता है। अब हम करेंगे सब्ट्रैक्ट, 8 में से 0 माइनस बचा 8, 2 में से 0 माइनस बचा 2, 2 में से 2 माइनस कुछ भी नहीं, 0। नाउ 28, 2 डिजिट नंबर बड़ी आसानी से 4 के टेबल में आ जाएगा, बिकॉज 4 7 ज़ा 28 होता है। अब हमारे पास आंसर क्या आया, ये जो ऊपर के जितने भी नंबर्स हैं इनको हम करते हैं ऐड और वही हमारा आंसर होता है। See this is 1000 and then 50 plus 7 कितना होता है, 57। 1057 is the answer here. हो गया। Now question number B, let us write 770। तो सेम वही स्टेप, यहाँ पे दो डिजिट है तो हम पहले दो डिजिट देखेंगे कि ये 22 के टेबल में आता है या नहीं। ऑड नंबर है ये तो बिल्कुल नहीं आएगा, लेकिन इसके नज़दीक का कोई नंबर आएगा। सोचिए तो 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6 होता है। 22 को अगर मैं 3 से Multiply करूँ तो क्या आएगा, 3 2 ज़ा 6, 3 2 ज़ा 6, 66 आता है ना। तो अब हम 22 3 ज़ा यहाँ पे 66 लिख सकते हैं। और यहाँ पे क्योंकि एक जगह खाली रह गया, यहाँ पे 0 होना चाहिए, तो हम ऊपर भी 0 लगा देते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे, अगर यहाँ पे मैं 3 की जगह 30 लेती तो आंसर फिगर में भी तो एक 0 डालना पड़ता है ना, तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा है। So now we can do the subtraction. 0 में से 0 माइनस, 7 में से 6 माइनस बचा 1, 7 में से 6 माइनस बचा 1। यहाँ पे 3 डिजिट का नंबर आया है 110। अगर मैं इस 2 डिजिट को लूँ 11, 11 तो 22 के टेबल में नहीं आएगा क्योंकि 11 छोटा होता है, इसलिए हमें तीनों डिजिट को देखना है कि ये तीनों डिजिट 22 के टेबल में आता है क्या। लास्ट नंबर 0 है, मतलब अगर मैं 22 को 5 से Multiply करूंगी तो क्या आएगा, लास्ट का नंबर 0 आएगा ना। 5 2 ज़ा 10, 1 कैरी एंड देन 5 2 ज़ा 10, 1 ऐड करके आ जाता है 11, हो गया ये वाला number. So we can write here 22 फाइव ज़ा वन हंड्रेड टेन और फिर हमारा डिवीजन पूरा हो जाता है। So our answer is thirty plus five कितना होता है? Thirty five. Let us do the next one, C वाला। C is nine thousand eight hundred seventy two divided by eight. अब यहाँ पे भी चार डिजिट है। सबसे पहला डिजिट को लेके देखिए, क्या ये नाइन एट के टेबल में आता है? नाइन तो नहीं आता, लेकिन एट वन ज़ा एट, इससे छोटा वाला नंबर होता है। तो हम एट वन ज़ा एट लिखेंगे और बाकी एक दो तीन ज़ीरो मुझे चाहिए थे, इसलिए यहाँ पे भी मैं एक दो तीन ज़ीरो लिख देती हूँ। So eight multiply by one thousand is eight thousand, correct है ना? अब सब्ट्रैक्शन, टू में से ज़ीरो गया बचा टू, सेवन में से ज़ीरो माइनस सेवन बचा, एट में से ज़ीरो माइनस एट बचा, नाइन में से एट माइनस वन बचा। Now next is again four digit number, लेकिन पहला वाला जो डिजिट वन ये एट के टेबल में नहीं आएगा। अब हम दो डिजिट लेंगे, एटीन। क्या ये एटीन एट के टेबल में आता है? एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन होता है, मतलब एटीन से छोटा। तो हम क्या करेंगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन लिखेंगे और बाकी जो जितने भी जगह बचते हैं वहां पे हमें ज़ीरो ज़ीरो चाहिए, तो दो ज़ीरो लिखे, दो ज़ीरो ऊपर भी लिख दो। So eight two hundred ज़ा sixteen hundred. Okay, now we will do the subtraction. Two में से ज़ीरो गया बचा टू, सेवन में से ज़ीरो गया बचा सेवन, एट में से सिक्स गया बचा two. Now let us observe again three digit number. क्या ये टू एट के टेबल में आता है? नहीं आता, छोटा पड़ गया। क्या ट्वेंटी सेवन आता है एट के टेबल में? ट्वेंटी सेवन तो नहीं आता, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है और एक जगह खाली रह गई तो वहां पे मैंने ज़ीरो लगा दिया, ऊपर भी ज़ीरो लगा दिया। Now we will do the subtraction. Two में से ज़ीरो गया बचा टू, सेवन में से फोर गया बचा थ्री, टू में से टू गया बचा ज़ीरो। नाउ थर्टी टू, थर्टी टू तो एट के टेबल में आराम से आता है, एट फोर ज़ा थर्टी टू होता है। और इस तरीके से मेरा जो ये डिवीजन ये पूरा हो गया। So what is the answer that we have got? ये है वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, उसके बाद two hundred, two hundred thirty four, thirty plus four thirty four होता है ना, थर्टी फोर। तो ये है हमारा answer one thousand two hundred thirty four. Now we will see the next one, question D, six hundred seventy two divided by twenty one. Same method, यहाँ पे है टू डिजिट, तो हम पहले टू डिजिट को देखते हैं, क्या ये सिक्सटी सेवन ट्वेंटी वन के टेबल में आता है? ट्वेंटी वन का टेबल तो हमें पता ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी वन का टेबल यहाँ पे रफ कॉलम में छोटा छोटा करके लिख लेंगे, क्योंकि आपको देखिए फ्यू स्टेप्स में करना है, नहीं तो हम ten plus ten plus ten plus ten ऐसा करके लंबा करके कर सकते थे, लेकिन हमें सबसे कम स्टेप्स लगाने हैं। ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू, ट्वेंटी वन थ्री ज़ा सिक्सटी थ्री, ट्वेंटी वन फोर ज़ा एट्टी फोर, तो ये एट्टी फोर तो बड़ा हो गया इससे, तो हमें ये वाला नंबर ही लेना है। That we will write here, twenty one three ज़ा सिक्सटी थ्री, और ये एक जगह खाली बच गई यहाँ पे, तो यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे नीचे ज़ीरो, तो ऊपर भी ज़ीरो।
फिर करेंगे सब्ट्रैक्शन। 2 में से 0 गया बचा 2, 7 में से 3 गया बचा 4, 6 में से 6 गया बचा 0। नाउ सी 42, यहाँ पे हमने पहले ही करके रखा था 21 टू ज़ा 42, प्लस करके 21 टू ज़ा 42। So what is the answer we have got? Answer is 30 plus 2 32। चलिए अब हम अगला करते हैं। अगला है ई वाला, that is 772 divided by 7, जो कि यहाँ पे लिखा है। नाउ सेम स्टेप, यहाँ पे 7 है एक डिजिट, यहाँ पे सबसे पहले एक डिजिट देखते हैं। 7 1 ज़ा 7 होता है, साइड में दो जगह खाली इसलिए दो ज़ीरो लिखना है और ऊपर भी दो ज़ीरो लगाना है। करते हैं सब्ट्रैक्ट, 2 में से 0 गया बचा 2, 7 में से 0 गया बचा 7, 7 में से 7 माइनस बचता है 0। नाउ 72 आया। अब देखो इस रिमाइंडर में भी जो पहला वाला डिजिट है 7, ये तो 7 के टेबल में जाता है, इसका मतलब हमें क्या करना है, 7 1 ज़ा 7, साइड में जगह खाली इसलिए एक 0, तो ऊपर भी 0, दैट इज 7 10 ज़ा 70 होता है। और इसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ पे हमारे पास 2 आएगा और 2 हो जाता है रिमाइंडर, जो कि हम आगे डिवीजन नहीं बढ़ा सकते, हमें यहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा। तो हम आंसर क्या लिखेंगे? Answer is 100 plus 10, that is 110 and 2 remainder. We will see the last one, F, जो कि है 639 डिवाइडेड बाय 13। 13 का अगर आपको टेबल आता है बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे 13 2 डिजिट है, हमें 2 डिजिट को देखना है, क्या 63 13 के टेबल में आता है? 63 तो नहीं आता, लेकिन उससे छोटा वाला नंबर है 52, जो है 13 4 ज़ा, तो हम लिखेंगे 13 4 ज़ा 52, और ये एक जगह यहाँ पे खाली रह गई इसलिए हम यहाँ पे 0, यहाँ पे भी 0, दैट मीन्स 13 Multiply बाई 40 520 होता है। Okay, now we will do subtraction. 9 में से 0 गया बचा 9, 3 में से 2 माइनस बचा 1, 6 में से 5 माइनस बचा 1। अब फिर से वही स्टेप, 3 डिजिट में से 13 2 डिजिट है तो यहाँ पे भी 2 डिजिट देखिए, 11 क्या आता है 13 के टेबल में? नहीं आएगा, ये तो छोटा पड़ गया। तो हम तीनों डिजिट देखेंगे, क्या 119 आता है 13 के टेबल में? 119 तो नहीं आता, लेकिन 13 9 ज़ा 117 होता है। So that is only we will write 13 9 ज़ा 117, और हम करेंगे सब्ट्रैक्ट, 9 में से 7 माइनस बचा हमारे पास 2, रिमाइंडर वही हमारे पास यहाँ पे 2 आ गया। तो हम यहाँ पे भी पिछले वाले क्वेश्चन की तरह आंसर क्या लिखेंगे? Answer is 40 plus 9 49 and 2 is remainder here. So this is what we will write in the answer. Now let us move forward and read how many times.
976 children are going on a picnic. They will be taken in mini bus. If 25 children can go in one bus, how many buses do they need? अभी यहाँ पे बोल रहे हैं कि 976 बच्चे पिकनिक में जाएंगे। अब एक बच, एक बस में इतने सारे बच्चे तो नहीं आएंगे, तो इन्होंने क्या किया, 25 बच्चों को लिया और एक छोटे से मिनी बस में बिठा दिया। फिर से यहाँ से 25 बच्चों को लिया और एक मिनी बस में बिठा दिया। फिर से 25 बच्चों को लिया और एक मिनी बस में बच्चों को बिठा दिया। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये जो 976 बच्चे हैं इनको डिवाइड कर रहे हैं छोटे छोटे मिनी बसेस में। That is why here the division what we have done is 976 children divided by 25 mini buses. और इस डिवीजन को भी इन्होंने फ्यू स्टेप्स में किया है, यानी कि तोड़ तोड़ के स्प्लिट डिवीजन में किया है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, 2 children have solved it, check if they have made a mistake and correct it. तो यहाँ पे दोनों बच्चों ने सॉल्व तो किया है, लेकिन शायद कुछ मिस्टेक्स की है उन्होंने। तो चलिए देखते हैं। 25 5 ज़ा 125 होता है correct, then the remainder is 851। 25 10 ज़ा 250 होता है correct and the remainder is 610, this is also correct. 25 10 ज़ा अगेन 250, रिमाइंडर है 351। उसके बाद 25 10 ज़ा अगेन 250, रिमाइंडर आया 101। उसके बाद 25 4 ज़ा 100, लेकिन रिमाइंडर 1 में से 0 अगर माइनस करेंगे रिमाइंडर 1 आना चाहिए था, तो यहाँ पे ये मिस्टेक हो गया, this is the mistake here. और इसका आंसर कितना आया, 10 प्लस 10 प्लस 10 होता है 30, 30 plus 5 35, 35 plus 4 39। So we need 39 buses. ये इसने यहाँ पे करेक्ट आंसर तो दिया, लेकिन सिर्फ रिमाइंडर में गलती कर दी थी। दूसरे वाले बच्चे ने क्या किया, let us see here. 25 Multiply by 20 is 500, ठीक है। उसके बाद जब हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, 6 में से 0 सब्ट्रैक्ट करेंगे, यहाँ पे तो 6 आना चाहिए था, तो इसने यहाँ पे 7 लिखा है, दिस इज द मिस्टेक। यहाँ पे 6, 7 में से 0 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 7 ही आएगा ना, 6 थोड़ी आएगा, अगेन वन मिस्टेक। उसके बाद 9 में से 5 माइनस करेंगे तो 4 आएगा, तो 4 इसने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे 7 पता नहीं कैसे लिख दिया, तो यहाँ पे आना चाहिए था 4। So this is again one mistake, और इस 4 को मैं कर देती हूँ रब। उसके बाद 25 टेन ज़ा 250, आंसर क्या आएगा, 6 में से 0 माइनस 6, 7 में से 5 माइनस बचा 2, करेक्ट, 4 में से 2 सब्ट्रैक्ट बचा 2, this is correct. Again 25 4 ज़ा 100 होता है, 25 4 ज़ा तो 100 होता है, लेकिन यहाँ पे इसने 125 लिखा है, so this is the mistake here, ये रॉन्ग है। 25 4 ज़ा इज 100, और इसका सब्ट्रैक्शन करने के बाद हमें मिलेगा 6 में से 0 माइनस बचेगा 6, 2 में से 0 माइनस बचेगा 2, 2 में से 1 माइनस बचेगा 1। देन लास्ट स्टेप में इसे क्या करना चाहिए था, 25 5 ज़ा, यहाँ पे 1 ना लिख के अगर ये 25 5 ज़ा करता तो 125 वो लिख सकता था। फिर जब वो सब्ट्रैक्ट करता तो 6 में से 5 सब्ट्रैक्ट करके 1 रिमाइंडर आ जाता, तब जाके ये डिवीजन उसका कंप्लीट होता। और आंसर क्या मिलता उसे, 20 plus 10 30, 30 plus 5 35, 35 plus 4 is 39। तो यहाँ पे इसे सेम आंसर मिलता। सो वी नीड 40 बसेस। अब देखिए एक रिमाइंडर, इसका मतलब एक बच्चा बच जाएगा 39 बसेस में इन सभी बच्चों को भरने के बाद। तो एक बच्चे के लिए एक बस लेना क्या सही है, या फिर एक बच्चे को रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई तुम अपने फ्रेंड्स के साथ 39 बसेस में किसी भी एक बस में एडजस्ट हो जाओ, इजंट इट? और ये थी इस बच्चे की mistakes.
So let us stop our video here only. आगे का पोर्शन हम हमारे अगले पार्ट में कवर पढ़ेंगे और पढ़ेंगे how much petrol. So let us meet very soon. Till then thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.